नमस्कार आप देख रहे हैं उत्रागंट तक और मैं हूँ आपके साथ सरीततिवारी मौसम विभाग की भवश्यवानी लगातार सही साबित होते ही नज़र आ रही है जहां पूरे तरकाशी जिले में बारिश लगातार जा रही है तो ही गंगोती धाम से लगी पहाडियों सहित हर्शिल और धराली मुखवा की उची पहाडियों में लगातार बरबारी जारी है बरबारी के चलते पूरे गंगोती शेतर में शीत लहर बढ़ गई है इस बक हम खड़े हैं 200 परसी धाम गंगोत्री धाम में यहां पर आप देख सकते हैं कि चारों और जो उची पहाड़ियां हैं उसमें जो बरबारी हो रही है जब कि जो गंगोत्री नगर पंचयत का जो रही है यहाँ पर लगातार बारिश जारी है बारिश इस तरीके से है कि अगर यहाँ के स्थाने लोगों का कहना है कि लगातार अगर एक दो घंटे और बारिश जारी रही तो यहाँ पर भी बरबारी होने की संबावना है मैं कैमरामेन से चाहूँगा चारों और पहाडी को दिखाएं किस तरीके से बरब की सपेच चादर पहाडीयों ने ओर ली है ये बरबारी अमोमन इस माहा में नहीं होती है लेकिन इस बार जो मौसम भीवा की जो बवीशे बानी थी उसके चलते बवीशे बानी यहाँ पर सही साबित होती भी दिख रही है ठिटरन बहुत जादा बढ़ चुकी है अभी का जो तापमान यहाँ पर रिकॉर्ड किया गया तिर्थ यात्रियों में इस थंड होने के बाबजूद भी जो जो आस्ता और विस्वा से गंगा मईया के पड़ती हो साफ देखने को मिलता है यानि कि जो थंड है वो बिलकुल भी यहाँ के तिर्थ यात्री जो आए हैं यहाँ पर उन लोगों को मैसूस नहीं हो रही है मैं हमारे साथ खड़े हैं यहाँ पर तिर्थ पुरोईद गंगोतरी मंदिर के इन से जानना चाहेंगे कि आखिर कितनी थंड यहाँ पर लोगों को जेल नी पड़ रही है क्या नाम है आपका से बारिष चलती रही है तो थोड़ी देर में पूरी गंगोत्री बरफ से हिमचादित हो जाएगी निश्ची तोर पर जैसे की रावल जी ने बताया कि यहां पर अगर एक दो गंटे और बारिष अगर जारी रहती है तो यहां पर भी जो यह बरफ बारी होने के संभावना है हालंकि बरबारी दुसवारियां लेकर के आती है लेकिन जो अन्य परदेशों से गर्मी वाले परदेशों से जो आएवे जो लोग है उन लोगों के लिए कौतुहल का भी से है अमोमन जो यहां पर मैंने तिर्थियात्रियों को देखा वो बिलकुल बड़े कौतुहल से जो उत्तरकासी से गंगोत्री धाम की ओर आ रहे थे तो यात्रियों को जाम जैसी समस्या से जूजना पड़ा उसके बारे में जानेंगे आप मंदिर समीती के हैं पदादीकारी है तिर्थी यात्रा चल रही है जो रोपर जाम की स्थिति लगातार बन रही है क्या कहना जन्तों यात्रियों को जो है खड़ा रहना पड़ रहा है क्योंकि यह जाम इसले लग रहा है जिस परकार से रोड बहुत ही संक्री है इसके लिए जिला प्रशासन और पुलीस प्रशासन को जो है अपने यह जो प्लीस के जवान है यह प्रतेक जगा खड़े करने चाहें ताकि जाम न लगें क्योंकि बड़ी बड़ी बसों के वजह से ही जाम लग रहा है और नेशी तोर पर पर जो प्रशासन और उसको संजीदा होना चाहिए तिरतीयात्रा को ले करके और जगा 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 पर ट्रैफिक पोलीस को खड़ा करना चाहिए जिससे की यात्रियों को किसी प्रकार की असुमिदा न हो ओंकार बहुगुणा गंगोत्री तो ये थी गंगोत्री से ओंकार बहुगुणा की रिपॉर्ट